इस वीडियो में नहीं है जो पप्पी हमारे पास आया इस विचारे का छोटा सा ही था यह लगभब 20-20 दिन का तभी accident हो गया था इसका अंदर से जबड़ा तूट चुका है इस वज़े से इसके गले में नीचे infection हो गया है पस पड़ा हुआ है और इसको दोनों आक से दिखन आप भी बंद हो गया था एक अंक तो ठीक हो चुकिए एक अंक से इसको भी दिखाई नहीं देता है आपको वीडियो पूरी देखना इसके आपको वाइट वाइट से दिखेगी जैसे पत्थर हो गई हो तो अब गलत उसका ठीक हो गया है इसका जकम वगएरा सब सूख गय अब मेरे पास ही है लाइफ टाइम अब मेरे पास ही रहेगा तो अगर आपको कोई आपके गली मोले में इस तरह कोई पपी मिलता है जिसको चोट वगएरा लग जाती है तो उसको टीट करना भी बहुत ही सिंपल है पपी को तमात लगा ही सकते हैं आईवर मैक्टिन 1 ml का इ कर सकते हैं इससे ज्यादा यूज नहीं करना है क्योंकि यह इंजक्सन जो है 20-25 किलो बोडिवेट को एक एमल दिया जाता है तो बहुत ही सावधानी पूरवक करना है जखम छोटा मोटा है जहां पर डोगी चाट रहा है तो उसके लिए आप अमोक्सिस लीन का लिक्वीड ले आएं आप उसको और अपना 0.3 ml के आज पास इसी चोट से पपी को 5 ml तक भी चलेगा पिला सकते हैं उससे इसका जखम सुख जाएगा और उसके जखम को हम बीटादीन लिक्विड जो होता है उससे कोटन सच के सफाई कर सकते हैं इससे से रिकवर हो जाएगा आईवर म पिलाएं उससे इसके जखम के सारे मैगेट समर जाएगे इससे सारे जखम भी सुख जाएगा वीडियो में थोड़ा कन्फीजन सा हो गया अगर आपको कुछ समझे ना है ताब मुझे कमेंट करें आपको अपना वट्सब नमबर दे दूगा पर छोटा पपी का थोड़ा स साबदानी पूर्व के लाज करना है इस फ्रेंड इन सभी एनिमल्स की हेल्प करें इनको खाना दे मारे मत